हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? जहां पहली शिफ्ट ने आप लोगों को रुलाया, वहीं सेकंड शिफ्ट ने आप लोगों को हंसाया, राइट। तो जो लोग पहली शिफ्ट का पेपर दे के आए हैं उन्हें बहुत आंसू आए पेपर में, तारे नजर आए, ऐसा लग रहा था कि पता नहीं, वो गाना याद आ रहा था, ये कहाँ आ गए हम। लेकिन सेकंड शिफ्ट में वही पेपर बड़ा आराम सा बढ़िया सा पेपर आया। रिपीटेड क्वेश्चंस फिर से आने स्टार्ट हो गए। मतलब आप ये कह नहीं सकते कि आप किस शिफ्ट में फंसने वाले हैं। अगर आपकी किस्मत अच्छी है तो, तो आसान शिफ्ट में जा सकते हैं, और अगर डिफिकल्ट, अगर किस्मत बुरी है तो खसक जो डिफिकल्ट शिफ्ट में भी आपका पेपर हो सकता है। हमारे साथ में बहुत सारे लोग जुड़ चुके हैं। कपिल वर्मा, कपिल मीना जी जुड़े हैं, जय श्री राम भैया, धनजी कुमार जुड़े हैं, पुष्पिंदर कुमार जुड़े हैं, रोहित करियर पॉइंट जुड़े हैं, गुड इवनिंग भाई, उज्जवल जुड़े हैं, पवन, ललित पवन जुड़े हैं, और कौन कौन है भाई, अक-, अकरम शाह जुड़े हैं, अक्षय यादव जुड़े हैं, रोहित वर्मा जुड़े हैं। सभी लोगों को नमस्कार। ठीक है, शाम वाली क्लास का नोटिफिकेशन नहीं जाता है तो इसीलिए आराम आराम से लोग आएंगे, लेकिन कोई बात नहीं, आते जाएंगे। ठीक है, हेलो भैया Kapish Kumar, hello Raj, hello Dhanji, hello everyone भाई। शेयर वेयर कर दें एक बार, आप लोग भी कर दिया करो भाई, थोड़ी सहायता हमारी करा करो। जितनी भी क्लास होती है सारी शेयर करा करो। बस एक मिनट में क्लास शुरू करता हूँ। और देखो यार, सीबीटी वन तो निकल गया तो निकल गया, सीबीटी टू के लिए, हाँ सीबीटी टू के लिए थोड़ा बहुत सब्सक्रिप्शन वगैरह ले लेना, क्योंकि आपका सिर्फ एमसीक्यू पढ़ने से काम नहीं चलेगा। ग्रुप डी के लिए आपको साइंस पढ़नी पड़ेगी, तो साइंस की जो क्लास होगी मैं प्लस पे भी पढ़ाऊंगा, फ्री में भी पढ़ाऊंगा, लेकिन प्लस में थ्योरी वगैरह प्रॉपरली डिटेल में चीजें बताऊंगा। तो इसलिए थोड़ा सा आप पैसा खर्च करके सब्सक्रिप्शन जरूर ले लेना, जितने महीने का आपको लगे। ठीक है भाई, चलो क्लास की शुरुआत करते हैं। और उसमें आपको सारे सब्जेक्ट मिलते हैं, रीजनिंग भी मिलता है, मैथ भी मिलता है, जीएस भी मिलता है, सारे सब्जेक्ट आपको एक साथ मिल जाते हैं। आपको अलग-अलग कहीं नहीं भागना, सब कुछ एक ही जगह मिलेगा। बस एक मिनट भाई, सेकंड फेज ये है और 29 जनवरी का सेकंड शिफ्ट। चलो भाई, आ गए दादा भाई सब लोग आराम से आ गए भाई, काफी लोग आ गए। Hello Kavita, hello Yashi, hello भाई एवरीवन, हेलो। काहे तक रहता है जब बोले तब ठीक करें। चलो ललित जी जुड़े हैं, हेलो ललित।
चलो तो क्लास की शुरुआत करते हैं। सेकंड शिफ्ट का पेपर, सेकंड शिफ्ट का पेपर अगर मैं कहूं तो इसे मैं इजी टू मॉडरेट लेके चलूंगा, इजी टू मॉडरेट लेके चलूंगा। क्वेश्चन बहुत ज्यादा डिफिकल्ट नहीं आए हैं, आसान से प्रश्न आए हैं, ठीक है। कितना गुड अटेम्प्ट रहेगा तो मैं बता देता हूं आपको कि इसका गुड अटेम्प्ट जो है, गुड अटेम्प्ट लगभग लगभग साठ से पैंसठ रहेगा, ठीक है। आराम से आप कर सकते हैं इतना, कोई इतना सही, ठीक है। चलो स्टार्ट किए जा रहे हैं। हाँ भाई ये स्टार्ट हो चुका है, क्लास स्टार्ट हो चुकी है। This is all about me, ये मेरे बारे में है, ठीक है, आप लोग देख सकते हैं। आगे चलें, ये टायर थ्री नहीं बचा, अभी टायर फोर और खत्म हो गया, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन भी स्टार्ट हो गया है। चलिए पहला प्रश्न क्या है, ध्यान से देखो जरा। प्रश्न है कि मलेशिया की मुद्रा क्या? आसान प्रश्न है। और बच्चा बता रहा था कि उसमें ऑप्शन को सर इस तरीके से सेट किए गए थे कि आप आराम से एलिमिनेट करके क्वेश्चन को कर सकते हैं। जैसे कि यहां पे अगर हम इन ऑप्शन को जरा ध्यान से घूर घूर के देखें तो हमें आंसर पता चल जाए। कयात जो है वो म्यांमार की है। कयात कहां की है? म्यांमार की है। क्लियर है भाई मेरे, बर्मा एक ही बात है। नगलट्रम कहां की है दोस्तों? भूटान की है। और येन कहां की है? जापान की है। अब वहां पे ऑप्शंस में क्या थी ये तो मुझे नहीं पता, लेकिन मैंने अपने हिसाब से कुछ ऐसी मुद्राएं डालने की कोशिश की हैं जो आपको थोड़ी बहुत जानी पहचानी लगे। ऐसा ना हो कि पता चले सर पता ही नहीं चल रहा कि <laughs> क्या क्या है। तो मलेशिया की जो जो मुद्रा है वो है रिंगित। क्या है? रिंगित है, ठीक है भाई मेरे। मलेशिया की क्या होगी मुद्रा, हमारी करेंसी क्या होगी? रिंगित होगी। अच्छा भाई, अगर आपसे पूछा जाता कि इंडोनेशिया की लैंग्वेज क्या, मलेशिया इंडोनेशिया कभी कभी कंफ्यूज हो जाता है दोस्त। तो इंडोनेशिया की जो मुद्रा है वो रुपया ही है, जिसे हम इंडोनेशियन रुपी कहते हैं। ये भी क्या है? रुपया ही है। पाकिस्तान की भी रुपया है, ठीक है, पाकिस्तान की भी रुपया है, श्रीलंका की भी रुपया है, रुपया है। अच्छा, हमारा पड़ोसी देश बांग्लादेश, बांग्लादेश की क्या है? तो दोस्तों बांग्लादेश की जो मुद्रा है उसका नाम है टका। क्या नाम है? टका। चलो आगे चलें, अगला प्रश्न। हाँ, कुआलालंपुर इसकी राजधानी है, बिल्कुल सही है। येन जो है जापान की है। भाई चाइना की दो है लैंग्वेज, एक तो यान है और दूसरी योन है, और दूसरी युआन है और दूसरी रेनमिनबी, दो हैं वो चाइना की है। दीनदयाल दीनदयाल उपाध्याय ग्रामीण कौशल योजना कब शुरू हुई? ये क्वेश्चन मैं मान सकता हूं कि थोड़ा सा मॉडरेट लेवल का, अगर आपने स्कीम्स नहीं पढ़ रखी हैं तो फिर आपको ये क्वेश्चन डिफिकल्ट लगेगा, लेकिन कैसे नहीं पढ़ रखी है।
मैं तो हर हर क्लास में मैंने पूरी पीडीएफ दिया करता था कि भैया ये सारी योजनाएं लिख रखी हैं, आप पढ़ लो, फिर भी आपने नहीं पढ़ी तो मैं अब इसमें क्या कह सकता हूँ। लेकिन आप पढ़ लीजिए जितनी भी यूनियन की गवर्नमेंट की योजनाएं, लगभग 50 योजना है जो गवर्नमेंट सरकार ने, जो यूनियन ने लॉन्च की है, उन्हीं योजनाओं से क्वेश्चन बन रहा है। स्टेट की योजना बहुत ही कम पूछी जा रही है। तो दीनदयाल ग्रामीण ग्रामीण कौशल योजना 2014 में शुरू की गई थी। अच्छा, 2014 में बहुत सारी योजनाएं शुरू हुई हैं, जैसे कि स्वच्छता मिशन 2014 में ही शुरू हुआ था, राइट। नमामि गंगे योजना 2014 में ही शुरू हुई थी। तो 2014 में बहुत सारी योजनाओं की शुरुआत की गई है। 2014 is the right answer. ठीक है भाई, मेरे बात समझ में आ रही, A will be the right answer. आप देख सकते हैं कि 2014 में ये शुरू हुई है और इसमें होता क्या है कि ग्रामीण जो लोग हैं, ग्रामीण मतलब जो ग्रामीण परिवेश के जो लोग हैं, उन बच्चों को एक स्किल्ड किया जा सके, उन बच्चों को प्रॉपरली स्किल करके उन्हें नौकरी दी जा सके, इसीलिए योजना आई थी, दीनदयाल उपाध्याय ग्रामीण कौशल योजना। अगला प्रश्न, बहमनी राज्य का संस्थापक कौन है? अब देखो एक्चुअली में है क्या कि एक ही आदमी को अलग अलग, हाँ 2014 is the right answer, not 2015। ठीक है दादा। अच्छा, तीसरे का आंसर बताओ भाई, बहमनी साम्राज्य का संस्थापक कौन था? जफर खां था, हसन गंगू था, अलाउद्दीन हसन बहमन खान थे, या फिर इन सभी लोगों ने मिलकर, इन सभी लोगों ने मिलकर इस राज्य की स्थापना की थी। तो अगर आप ध्यान से देखोगे 2014 is the right answer, 2014 is the right answer. अगर आप ध्यान से से देखोगे भाई मेरे, तो उपरोक्त सही भी इसका सही आंसर बन जाएगा, D will be the right answer. क्यों भाई? जफर खां, हसन गंगू और अलाउद्दीन हसन महब खान, ये तीनों एक ही व्यक्ति के नाम है। एक्चुअली में उनका रियल नेम था हसन गंगू या फिर जफर खां, ये इसका नाम था। लोगों ने जब बहमनी साम्राज्य की स्थापना हुई तो लोगों ने ये इनको उपाधि दी थी। तो याद रखना कि कभी पूछ लिया जाए कि हसन गंगू को या फिर जफर खां को किसकी उपाधि दी गई है, तो अलाउद्दीन हसन बहमन खां को उपाधि गई है। कुछ बच्चे कहते हैं कि सर इसमें पूछा गया था कब, कब इसकी शुरुआत हुई थी, तो भैया 1347 के अराउंड में इसकी शुरुआत हुई थी, ठीक है, तब इसकी बहमनी साम्राज्य की स्थापना हुई थी। अगला प्रश्न रिपीटेड प्रश्न है, ये सबको इसका आंसर पता है, मुझे लगता है कि मोस्टली बच्चों को इसका आंसर पता होगा कि जो धन विधेयक होता है वो किस अनुच्छेद के अंतर्गत आता है। मैंने बार बार ये क्वेश्चन रिपीट करवाया है, बार बार ये क्वेश्चन बताया। बताओ फटाफट, धन विधेयक किस अनुच्छेद के अंतर्गत आता है? पुष्पेंद्र पाल आंसर दे रहे हैं, कपिल दे रहे हैं आंसर। इस वाली क्लास में नोटिफिकेशन ही नहीं गया होगा आधे बच्चों के पास तो, क्योंकि क्लास होती नहीं इस टाइम पे कोई।
भाई मेरे 124 हो गया सुप्रीम कोर्ट, 124 क्या हो गया? Supreme court. 108 हो गया ज्वाइंट सिटिंग, संयुक्त अधिवेशन, ज्वाइंट सिटिंग, और हम कह सकते हैं संयुक्त अधिवेशन। ठीक, आगे चलो 112, आर्टिकल 112, आर्टिकल 112 है बजट, और आर्टिकल 100 वित्त विधेयक, जिसे हम धन बिल कहते हैं, वित्त विधेयक भी कहते हैं, मनी बिल भी कहते हैं। आर्टिकल 110 इसका आंसर सही हो जाएगा। ठीक है, किसी का गलत तो नहीं हुआ दादा? किसी का गलत नहीं हुआ। अच्छा, आर्टिकल होता है 124 ए, कभी पूछ लिया जाए आपसे कि आर्टिकल 124 ए क्या है, तो दोस्तों ये देशद्रोह है, देशद्रोह का मुकदमा लग जाता है। क्वेश्चन पूछा गया कि सुप्रीम कोर्ट के जज को इंपीच किस आर्टिकल के तहत किया जाता है, तो आर्टिकल 124 का चार भाग, फोर्थ, आर्टिकल 124 फोर, इसके अंतर्गत सीजीआई का इंपीचमेंट किया जाता है, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया को इंपीच किया जाता है, इंपीचमेंट। ठीक, आगे चलें, अगला प्रश्न बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हिंदू विश्वविद्यालय की स्थापना कब हुई थी? देखो दोस्तों, सबसे पहली चीज तो यह है कि हिंदू विश्वविद्यालय के पहले एक हिंदू सोसाइटी की स्थापना की गई थी 1911 में। किसके द्वारा की गई थी? दरभंगा के राजा मदन मोहन मालवीय, एनी बेसेंट, ऐसे चार लोग थे जिन्होंने मिलकर इसकी स्थापना की थी हिंदू सोसाइटी की। उसके बाद उसका बाद में नाम बदलकर हिंदू विश्वविद्यालय हो गया और फिर बाद में बनारस हिंदू विश्वविद्यालय हो गया। तो इसकी जो स्थापना हुई थी वो हुई थी 1916 में। B will be the right answer. 1916 तक सही आंसर बनेगा, किसी का गलत तो नहीं हुआ भाई मेरे। 1916 आंसर सही है। 1916 में दोस्तों होम रूल लीग की स्थापना भी हुई है, किसी का गलत नहीं होना चाहिए। होम रूल लीग की स्थापना कब हुई है, किसके द्वारा की गई है, तो आप सबको पता है कि मैडम एनी बेसेंट के द्वारा होम रूल लीग की स्थापना भी 1916 में की गई थी। 1916 में ही दोस्तों लखनऊ पैक्ट भी हुआ था, याद रखेंगे इस चीज को। लखनऊ समझौता हुआ था जिसमें नरम दल गरम दल वापस आ गए थे और मुस्लिम लीग ने पहली बार कांग्रेस अधिवेशन में क्या किया था, भाग लिया था। मुस्लिम लीग का निर्माण किया गया था ताकि कांग्रेस का विरोध किया जा सके अंग्रेजों के, कि अंग्रेजों के मतलब उस पे उकसावे को लेकर। कहां पे किया गया था? ढाका में। कल क्वेश्चन पूछा गया था कि भाई मुस्लिम लीग का जो है अधिवेशन निर्माण कहां किया गया था? ढाका में। किन व्यक्तियों के द्वारा किया गया था? तो सलीमुल्लाह खां और आगा खां के द्वारा किया गया था। अच्छा भाई मेरे, 1911 में ऑलरेडी बता चुका हूं। हिंदू विश्वविद्यालय से क्वेश्चन पूछा गया है कि इसकी स्थापना किसने किया था? दोस्तों मदन मोहन मालवीय, याद रखना।
मदन मोहन मालवीय, याद रखना इस चीज को। लेकिन इसकी जो जमीन है वो दरभंगा के राजा, दरभंगा के राजा ने दी थी। क्या नाम था इनका? इनका नाम था, इनका नाम था रामेश्वर सिंह। रामेश्वर सिंह की जमीन पर हिंदू विश्वविद्यालय या बनारस हिंदू विश्वविद्यालय बना हुआ है। सुंदरलाल, मदन मोहन मालवीय और एनी बेसेंट के द्वारा इसकी स्थापना की गई है। अगला प्रश्न, What is the full form of EPROM? EPROM का फुल फॉर्म क्या है बताओ फटाफट। गुड इवनिंग भैया आशीष पांडे, कैसे हैं? तो आज 29 तारीख में लगभग लगभग जो पहले दूसरे चरण का पेपर था वो खत्म हो गया है। दूसरे चरण के सारे के सारे पेपर, दूसरे चरण के सारे के सारे जो, जो है हो चुके हैं। अब कल से तीसरा चरण स्टार्ट हो रहा है, थर्ड फेज स्टार्ट हो रहा है। तो अगर हम रोम की बात करें तो केवल रोम को देख लो, इसका फुल फॉर्म होता है रीड ओनली मेमोरी। तो रीड ओनली मेमोरी एक तो इसमें है और एक तो इसमें, ये हो नहीं सकता, इसे हटा दो। अब प्रोग्रामेबल होता है या फिर प्रोटोटाइप होता है तो आंसर बनेगा A will be the right answer. Erasable, programmable, read only memory EPROM का फुल फॉर्म माना जाता है। तो ए इसका आंसर सही हो जाएगा। विमल कुमार वर्मा जी ने सही आंसर दिया है, गुड़िया कुमारी ने सही आंसर दिया है। आशीष कह रहा है मेरा एग्जाम एक को है सर। अरे तो भैया बेस्ट ऑफ लक भाई तुमको, ठीक है। <laughs> और चलो आगे चलें, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा। तीजन बाई किससे संबंधित है? To whom does Teejan Bai belongs to? तो तीजन बाई क्या है भैया? तीजन बाई एक, एक गायिका भी हैं और लोक नृत्य से भी जुड़ी हैं, एक्चुअली में गायिका है। अब आपने देखा होगा कि पांडवों, जब, जब महाभारत का युद्ध होता है तो पांडवों को आपको पता है कि बनवा मतलब पांडवों को निकाल दिया जाता है और वो अलग-अलग जगह पर जाकर भटकते रहते हैं, राइट। तो उस पूरी कहानी को एक नाटक के रूप में दर्शाने को हम कहते हैं पंडवानी लोकगीत नाट्य। A will be the right answer. तो जो तीजन बाई हैं वो पंडवानी लोकगीत नाट्य से संबंधित हैं, ये छत्तीसगढ़ से बिलोंग करती हैं। बिल्कुल सही लिखा भाई मेरे, एक छत्तीसगढ़ से बिलोंग करती हैं, तो छत्तीसगढ़ के वहां पे ही पंडवानी लोक लोक जो नृत्य है वो मनाया जाता है। ठीक है भाई मेरे, आगे चलें, अगला प्रश्न। ओके, उच्चतम न्यायालय की पहली प्रथम महिला न्यायाधीश। बताओ मैंने चीख चीख के ये क्वेश्चन बताया कि नहीं बताया? मैंने हमेशा बोला था कि महिलाओं से क्वेश्चन बन रहा है तो क्वेश्चन महिलाओं से यहां भी पूछा जाएगा, वहां भी पूछा जाएगा। बताया था कि नहीं बताया था कि पहली महिला जो है वो प्रधानमंत्री कौन है, पहली महिला राज्यपाल कौन है, पहली महिला मुख्यमंत्री कौन है, पहली महिला राज्यपाल सरोजिनी नायडू है, पहली महिला मुख्यमंत्री सुचेता कृपलानी है, पहली महिला प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी है, पहली महिला सो उच्चतम न्यायालय की पहली न्यायाधीश का नाम था फातिमा बीबी। और अगर आपसे पूछा जाता कि हाईकोर्ट की जो जस्टिस कौन है तो आंसर बनेगा हाईकोर्ट की लीला सेठ है। इंदु मल्होत्रा पहली महिला वकील है जो सीधे सीधे सुप्रीम कोर्ट में गई हैं। बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही? तो महिलाओं से लेके क्वेश्चन पूछा जा रहा था, इसलिए मैंने बताया था कि ये पढ़ के जाना। आंसर आ गया, आंसर क्या बनेगा? आंसर बन जाएगा हमारा फातिमा बीबी। अगला प्रश्न, कोशिका झिल्ली और न्यूक्लियस के बीच में क्या पाया जाता है? तो अगर इसे हम ध्यान से देखें तो जरा ध्यान से समझना कि हमारी जो कोशिका होती है, ठीक है, हमारी जो कोशिका होती है, राइट, हमारी जो कोशिका होती है, ये अंदर वाली जो चीज है इसे हम कहते हैं कोशिका झिल्ली, और जो बाहर वाली चीज है इसे हम कहते हैं कोशिका भित्ति। इसके बीच में क्या होता है? इसके बीच में न्यूक्लियस होता है, यहां पे न्यूक्लियस होता है, यहाँ पे गोल्गी बॉडी वगैरह होती हैं, इसी के बीच में जो है क्रोमोसोम वगैरह पाए जाते हैं, यहाँ पे क्रोमोसोम वगैरह पाए जाते हैं। अब कह रहे हैं कि ये जो बीच में भरा हुआ है इसे क्या कहते हैं, राइट, ये जो बीच में भरा हुआ है इसे क्या कहते हैं? तो इसके अंदर तो भरा होता है न्यूक्लियोप्लाज्म, राइट, इसके अंदर भरा होता है न्यूक्लियोप्लाज्म, और ये अंदर वाला जो पार्ट है इसे कहते हैं न्यूक्लियोप्लाज्म, केंद्रीय द्रव्य। न्यूक्लियोप्लाज्म क्या कहते हैं? केंद्रीय द्रव्य। और बाहर जो भरा होता है इसे कहते हैं साइटोप्लाज्म, इसे क्या कहते हैं? साइटोप्लाज्म। और यही पूछा जा रहा था जिसे हम क्या कहते हैं? कोशिका द्रव्य, A will be the right answer. और अगर न्यूक्लियोप्लाज्म और साइटोप्लाज्म को जोड़ दिया जाए तो बन जाता है प्रोटोप्लाज्म। क्या बन जाता है? प्रोटोप्लाज्म। तो प्रोटोप्लाज्म का मतलब क्या होता है? न्यूक्लियोप्लाज्म और प्लस, हाँ, न्यूक्लियोप्लाज्म प्लस प्रोटोप्लाज्म दोनों को मिला दिया जाए तो ये proto nucleoplasm plus plus cytoplasm को मिला दिया जाए तो प्रोटोप्लाज्म बन जाता है, ठीक है, इसे हम जीव द्रव्य कहते हैं। अगला प्रश्न आपके सामने ये रहा, भारत में पहली बार आईसीएस की परीक्षा किसने पास की थी? भारत में पहली बार आईसीएस की परीक्षा किसने पास की है, ये क्वेश्चन पूछा गया। बताओ आंसर क्या बनेगा? Satyendra Nath Bose, Indian civil services कहते हैं। पहले बहुत आपने देखा होगा अंग्रेज क्या करते थे, पहले परीक्षाएं कराते थे, उन्हीं परीक्षाओं के हिसाब से भारत में जितनी भी ब्यूरोक्रेसी वो चलती थी, उसकी परीक्षा लंदन में होती थी। आपको लंदन जाना पड़ेगा, वहां से पेपर दो फिर वापस आ जाओ। अब ये जो परीक्षा है वो सबसे पहले किसने पास की थी? तो जो रविंद्रनाथ टैगोर थे उन्हीं के भाई थे, रविंद्रनाथ टैगोर के ही भाई जानकी उन भाई थे, इनका नाम था Satyendra Nath Tagore. D will be the right answer. Satyendra Nath Tagore ने सबसे पहली बार आईसीएस की परीक्षा पास की थी। ठीक है भैया, भाई बात समझ में आ रही है? Tagore is the right answer. कुछ कुछ अब पूछ रहा है, सर एनटीपीसी क्वेश्चन नोट है मेरे पास, कितने रिपीटेड हो सकते हैं भैया? कम से कम 10-15 क्वेश्चन तो रिपीट ही होने हैं। अच्छा भाई, दादा भाई नौरोजी को हम grand old man of India कहते हैं, बिल्कुल सही है। दादा भाई नौरोजी ने सबसे पहले पर कैपिटा इनकम दिया था। दादा भाई नौरोजी पहले व्यक्ति थे जो हाउस ऑफ कॉमन्स में गए थे। हाउस ऑफ कॉमन्स का मतलब क्या है कि भाई जैसे हमारे यहाँ लोकसभा और राज्यसभा होता है, ऐसे वहां पे ब्रिटेन में भी होता है हाउस ऑफ लॉर्ड्स और house of house of Commons. House of Commons मतलब निचली निचली जो निचली जो पार्लियामेंट होती है उसे हम कहते हैं हाउस ऑफ कॉमन्स। तो उसमें पहले जान पहले भारतीय जो गए थे उनका नाम था दादा भाई नौरोजी। सुभाष चंद्र बोस ऑलरेडी हम बता चुके हैं, इनके पिता का नाम था जानकीनाथ बोस और इनका जन्म हुआ था कटक में। आईएनए की स्थापना इन्होंने की थी और साथ साथ में जो है सुभाष चंद्र बोस ने नारा दिया था, तुम मुझे खून तो मैं तुम्हें आजादी दूंगा। सुभाष चंद्र बोस 1939 के अधिवेशन में इस्तीफा दे दिया था उन्होंने, राइट, त्रिपुरी अधिवेशन में। याद रखेंगे इस चीज को। अगला प्रश्न, इन्होंने किताब भी लिखी है अनब्रिटिश रूल इन इंडिया, इन्होंने किताब भी लिखी है British rule in India, rule in India. अगला प्रश्न, सत्येंद्रनाथ टैगोर ऑलरेडी बता चुका हूं मैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, 1885 के कांग्रेस के निर्माण के समय भारत का वायसराय कौन था? जब कांग्रेस का निर्माण हुआ तो ए ओ ह्यूम ने इजाजत मांगी कि वो एक अधिवेशन करना चाहते हैं, भारतीय लोगों का संगठन बनाना चाहते हैं, राइट, ताकि देश के लोगों की जो समस्याएं हैं वो अंग्रेजों को बताई जा सके और अंग्रेज लोग उसका सामंजस्य बिठाया जा सके। जो गवर्नर थे उन्होंने इसको कुछ लोगों की मंडली कहा, 78 लोगों की मंडली कहा। ऐसा क्यों कहा? क्योंकि पहली बार जब कांग्रेस 1885 में निर्माण किया गया था, डब्ल्यू सी बनर्जी अध्यक्ष बने थे, तो उस टाइम पे केवल 78 लोगों ने ही पार्टिसिपेट किया था। और कौन थे? Dufferin is the right answer. तो डफरिन ने से कुछ लोगों की मंडली बना बुलाया, कुछ लोगों की जो है वो ऐसे कुछ गलत गलत वर्ड इन्होंने यूज किया था डफरिन ने, तो राइट आंसर क्या बन जाएगा? B will be the right answer. ठीक है भाई, मेरे आसान क्वेश्चन आ रहे थे, वो डिफिकल्ट बिल्कुल नहीं आ रहे। अच्छा, लॉर्ड कर्जन के खाते में दोस्तों जाता है बंगाल का विभाजन, बंगाल का विभाजन याद रखेंगे इस चीज को। 1905 में हुआ था बंगाल का विभाजन, स्वदेशी आंदोलन 1905 में हुआ था। लॉर्ड डलहौजी ऑलरेडी हम बता चुके हैं आपको, डलहौजी के भाई साहब पीडब्ल्यूडी चला जाएगा, रेलवे चला जाएगा, हड़प की नीति चली जाएगी, सब डलहौजी के खाते में जाएगा। ठीक है, लॉर्ड रिपिन के बारे में खाते में क्या जाता है, बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, इसके बारे में मैंने बताया था रिपिन को लेकर। देखते हैं कितने लोगों को ये चीज याद है। सर प्रीवियस पीडीएफ मिल जाएगी? भाई पीडीएफ क्यों नहीं मिल जाएगी, मैं इतने बार डेली बताता हूं कि जो पीडीएफ है सारे पेपर्स की वो ऑलरेडी Telegram Channel पर पड़ी हुई है, आपको केवल डाउनलोड करना है। नोट्स एक्सप्रेस आप जाके डाउनलोड कर लीजिए, सारी पीडीएफ है।
ठीक है, तो पहली बार जब जनसंख्या जो वगैरह था वो इन्हीं के समय पर गणना जो की गई थी, याद रखेंगे। रिपिन बहुत इंपॉर्टेंट है। हाँ लाइक कम है यार, बात तो सही कह रहा हूं। <laughs> अगला प्रश्न, भिकाईजी कामा ने पहली बार झंडा किस जगह पर फहराया था? मैंने ये क्वेश्चन बताया है कि जो भिकाईजी कामा थी दोस्तों, उन्होंने एक झंडा बनाया। इस झंडे में ऊपर की तरफ, ऊपर की तरफ आठ कमल थे। ऊपर की तरफ क्या थे? ऊपर की तरफ आठ कमल थे, जो आठ अलग अलग प्रांतों को दर्शाते थे। भारत के कितने प्रांत थे? बड़े बड़े आठ प्रांत थे, ब्रिटिश सरकारी बात कर रहा हूं। और इन आठ प्रांतों में भिकाईजी कामा ने सबसे पहली बार, भी सारी जगह पर उन्होंने झंडा फहराया, लेकिन पूछा सबसे पहली बार कहां पर फहराया, तो सबसे पहली बार स्टटगार्ट जर्मनी में उन्होंने झंडा फहराया था। याद रखेंगे सभी लोग, बहुत इंपॉर्टेंट है। दिख नहीं रहा है सर जी। दीक्षा राणा, दीक्षा राणा जी, आपका जो वीडियो क्वालिटी है वो 240 पे होगा, आप इसे चेंज करके 360 पे ले आइए, आपको दिखने लगेगा। So improve the video quality of your video. YouTube पर जो वीडियो क्वालिटी का ऑप्शन आ रहा है ना, उससे चेंज कर लो। बिल्कुल सही है, Stuttgart is the right answer. Bhikaiji Cama ने। अच्छा भाई, मुझे एक चीज और बता दो कि भारत का झंडा किसने डिजाइन किया है, भारत का जो फ्लैग है वो किसने डिजाइन किया है? तो दोस्तों पिंगली वेंकैया ने भारत का झंडा डिजाइन किया है। राइट है, बात समझ में आ गई। दूसरा प्रश्न है कि जो हमारा भारत, भारत का जो संविधान था उसकी झंडा समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो दोस्तों झंडा समिति के अध्यक्ष थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। कौन थे? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। इंडिया डिवाइडेड की किताब जो है वो इन्हीं के द्वारा लिखी गई है। इंडिया डिवाइडेड की किताब राजेंद्र प्रसाद के द्वारा, भारत के पहले राष्ट्रपति हैं, ठीक है, और साथ साथ में जो संविधान सभा थे उसके अध्यक्ष भी थे। झंडा से क्वेश्चन, एक क्वेश्चन और बनता है कि जो झंडा है वो किस अनुपात में है, हमारा जो झंडा है वो किस अनुपात में है? तो दोस्तों तीन अनुपात दो में है। किस में है? तीन अनुपात दो में हमारा झंडा बना हुआ है। कितनी तीलियां हैं? चौबीस तीलियां हैं। अच्छा, ये जो चक्र है वो कहां से लिया गया? तो अशोक के चक्र से लिया गया, अशोक के स्तंभ से लिया गया। अगला प्रश्न, <coughs> नेक्स्ट क्वेश्चन बताओ। कर्जन आए थे भाई अंकुश जी। समानता का अधिकार, एक्चुअली मैं यहां पे कर देता हूं, कानून के सामने, कानून के सामने समानता का अधिकार किस अनुच्छेद के तहत आता है? क्योंकि ये सारे अधिकार समानता के अधिकार में ही आते हैं। अब वो कह रहा है कानून के समान, मतलब कानून सभी को एक नजर से देखेगा। बहुत ही मजाक की बात है वैसे तो ये <laughs> क्योंकि ऐसा होता नहीं है, बिल्कुल भी नहीं होता ऐसा, लेकिन फिर भी भैया क्या बनेगा आंसर? तो आंसर बनेगा आर्टिकल चौदह। A will be the right answer.
ठीक है, A will be the right answer. Article 15 क्या कहता है कि भैया किसी से भी आप भेदभाव नहीं कर सकते। किसके आधार पर? भेदभाव तो आप करते ही हो, है कि नहीं है, वो तो आपके जीन में है। भेदभाव नहीं कर सकते जाति के आधार पर, लिंग के आधार पर, क्षेत्र के आधार पर, राइट, धर्म के आधार पर आप जाति भेदभाव नहीं कर सकते हैं। अच्छा, आर्टिकल 16 क्या कहता है? आर्टिकल 16 कहता है कि भैया सबको अवसर समान मिलने चाहिए। किसके अवसर? नौकरी के समान अवसर मिलने चाहिए, तो होता ही नहीं है। और आर्टिकल 17 क्या है? छुआछूत। छुआछूत नहीं करना है। अभी भी गांव में आप चले जाओ तो इस तरीके के लोग आपको मिल जाएंगे। अगला प्रश्न, राजराज प्रथम ने किस मंदिर का निर्माण करवाया था? फर्स्ट शिफ्ट में भाई दोस्त मेरे भाई मैंने यही चीज बताई थी आपको। पहली शिफ्ट के पेपर में क्वेश्चन पूछा गया था कि इस मंदिर आ, कि पूछा गया था कि आ, हाँ ये मंदिर किस राज्य में स्थित है, और सेकंड शिफ्ट में पूछा गया है कि किस राजा ने ये मंदिर का निर्माण करवाया। मतलब एक ही क्वेश्चन है, उसी को उन्होंने पूछ लिया है, तो क्वेश्चन रिपीटेड है ये, है ना, इसके पहले भी क्वेश्चन पूछा जा चुका है। तो दोस्तों एक चोल राजा है, कौन है चोल राजा? राजा राज प्रथम, और इन्होंने बृहदेश्वर मंदिर का निर्माण करवाया था। B will be the right answer. Brihadeeswara मंदिर का निर्माण किसने करवाया है? चोल राजा राजराज प्रथम ने करवाया है। अच्छा भाई एक क्वेश्चन और बन सकता है कि जो लिंगराज मंदिर है ये किस देवता को समर्पित है? तो लॉर्ड शिवा, शिव भगवान का मंदिर है लिंगराज मंदिर। ठीक है, शैली पूछी गई थी तो ऑलरेडी कल क्वेश्चन पूछा गया था कि लिंगराज मंदिर की शैली क्या है, तो उड़िया शैली में ये बनाया गया है। कल का क्वेश्चन बता रहा हूं मैं, उड़िया या फिर कलिंग शैली में बनाया गया है। सूर्य मंदिर आपको पता है, सूर्यदेव वर्मन मतलब नरसिंह देव वर्मन कहाँ पे है आप सबको पता है, ये कोणार्क में है, मतलब उड़ीसा में है। पशुपतिनाथ का मंदिर कहाँ पे है दोस्तों? ये काठमांडू में है। कहां पर है? काठमांडू नेपाल में है पशुपतिनाथ का मंदिर, बहुत ही बड़ा मंदिर है। तो आंसर हमारा क्या बन जाएगा? बृहदेश्वर मंदिर। अगला प्रश्न, हाँ ब्लैक पगोडा कहते हैं। रेडियो एक्टिविटी का मात्रा क्या होता है? What is the unit of radioactivity? दोस्तों रेडियो एक्टिविटी की खोज किसने की थी? ध्यान देना, मैं बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज बता रहा हूं। तो रेडियो एक्टिविटी की दोस्तों खोज की थी हेनरी बैकरल, हेनरी बैकरल, ठीक। अच्छा, रेडियो एक्टिविटी शब्द किसने दिया था? तो दोस्तों रेडियो एक्टिविटी का जो शब्द है ये दिया था मैडम क्यूरी ने, मैडम क्यूरी ने। रेडियो एक्टिविटी की खोज के लिए हेनरी बैकरल और मैडम क्यूरी और इनके जो हस्बैंड थे रॉबर्ट पेरे क्यूरी, इन तीनों लोगों को इन तीनों लोगों को क्या दिया है? नोबेल पुरस्कार दिया गया है। ठीक है भाई, नोबेल प्राइज दिया गया, याद रखेंगे ये चीज। अगला प्रश्न, अब आंसर इसका क्या बनेगा? तो बैकरोल तो दिख नहीं रहे भाई साहब कहीं, आंसर तो दिख रहा है क्यूरी द राइट आंसर। और डॉब्सन से क्या करते हैं हम, ओजोन लेयर की थिकनेस मापते हैं, ठीक है भाई। और फर्मी क्या है? फर्मी इज द साइज कितना होता है, ten to the power minus fifteen, इसे हम फर्मी कहते हैं। अच्छा भाई मेरे सबसे छोटी यूनिट यही होती है। अच्छा मुझे एक चीज और बताओ कि एक साइंटिस्ट थे जिनका नाम था एनरिको फर्मी, एक साइंटिस्ट थे जिनका नाम था एनरिको फर्मी। ये जो साइंटिस्ट हैं इन्हें, इन्होंने पूरे विश्व का पहला न्यूक्लियर रिएक्टर बनाया था जिसका नाम था थर्मोपाइल वन। क्या नाम था? थर्मोपाइल वन, याद रखेंगे। और ये कहां पे था? मॉस्को में था। हाँ, सोलह सितंबर को हम ओजोन दिवस मनाते हैं, बिल्कुल सही है भाई मेरे। अगला प्रश्न, भारत रत्न दो हज़ार उन्नीस में इस इनमें से किसे नहीं मिला है? बहुत ही आराम सा, बहुत ही हलवा प्रश्न, बताओ है हलवा कि नहीं है? आराम से तुम खा सकते हो ये हलवा, ठीक है। तो बहुत ही ज्यादा हलवा प्रश्न यहां पर पूछा गया है, बोलो फटाफट। आप सबको पता है कि भाई मेरे नानाजी देशमुख, भूपेन हजारिका और अटल बिहारी और, और प्रणब मुखर्जी, इन तीनों लोगों को दो हज़ार उन्नीस में नोबेल पुरस्कार मिला है और अटल बिहारी वाजपेयी को उसके पहले पुरस्कार मिला था। क्वेश्चन पूछा गया दो हज़ार उन्नीस में, तो Atal Bihari Vajpayee is the right answer, ठीक है, Atal Bihari Vajpayee is the right answer. अब देखो वहां पे ऑप्शन क्या था ये तो मुझे नहीं पता है, लेकिन मैंने अपनी तरफ से किया है। मॉर्निंग शिफ्ट में हलवे में नमक डाल दिया था। <laughs> बहुत बढ़िया, एकदम सही बात की लगी ने कि मॉर्निंग शिफ्ट में तो हलवा बनाया था, लेकिन वहां पे मीठा मतलब नमक, सॉरी शुगर की जगह नमक डाल दिया था, खाओगे तो मुंह जल जाएगा, ठीक है। <laughs> अगला प्रश्न, अच्छा पहला भारत रत्न किसे दिया गया दोस्तों? तो पहला भारत रत्न किस किस को दिया गया? सी वी रमन को दिया गया है, राइट, सर्वपल्ली राधाकृष्णन को दिया गया है, सी राजगोपालाचार्य को दिया गया है। पहले विदेशी जिन्हें भारत रत्न दिया गया था खान अब्दुल गफ्फार खान को दिया गया था, ठीक है भाई, मेरी बात समझना। तो भारत रत्न बहुत इंपॉर्टेंट है, पढ़ते चलना। अगला प्रश्न, किस खिलाड़ी को भारत रत्न दिया गया? तो सचिन तेंदुलकर को दिया गया, अकेले खिलाड़ी जिनको भारत रत्न दिया गया है। योजना आयोग कब स्थापित किया गया? Planning commission was setup. Planning commission से कितने सारे क्वेश्चन पूछे गए। एक क्वेश्चन पूछा गया था प्लानिंग कमीशन, पहला प्लानिंग कमीशन कब आया था? उन्नीस सौ इक्यावन से छप्पन के बीच में, पहला क्वेश्चन। दूसरा क्वेश्चन, प्लानिंग कमीशन, पहला प्लानिंग कमीशन किस पर आधारित था? कृषि पर आधारित था। तीसरा क्वेश्चन, प्लान किस प्लानिंग कमीशन का मतलब जो हेड, मतलब जो जो कर्ता धर्ता थे वो पीसी मोहलनोबिस थे, तो आंसर बनेगा सेकंड प्लानिंग कमीशन।
चौथा क्वेश्चन पूछा गया कि गरीबी हटाओ का नारा किस प्लानिंग कमीशन में दिया गया? तो दोस्तों जो है वो पांचवी प्लानिंग कमीशन में गरीबी हटाओ का नारा दिया गया। अंतिम प्लानिंग कमीशन कब से कब तक था? 2012 से लेकर 2017 के बीच में था अंतिम प्लानिंग कमीशन, ठीक है। अब प्लानिंग कमीशन का नाम हट, हटा दिया गया, अब क्या रख दिया गया? नीति आयोग हो गया है 2015 के बाद में। तो 15 मार्च 1950 को प्लानिंग नीति आयोग का निर्माण किया गया था। अगला प्रश्न, पहला ज्ञानपीठ पुरस्कार किसे दिया गया है? पहला ज्ञानपीठ पुरस्कार किसे दिया गया है? शंकर कुरूप को दिया गया है, आर के नारायण को दिया गया है, हरिवंश राय बच्चन को दिया गया है, या इनमें से किसी को नहीं दिया गया है? तीनों ही तीनों ही लोगों को कोई ना कोई पुरस्कार पहली बार दिया गया है। देखते हैं कितने लोगों को ये आइडिया है। तीनों ही लोगों को कोई ना कोई पुरस्कार पहली बार दिया गया। ये ज्ञानपीठ पूछा गया तो ये भी पूछा जाएगा। दोस्तों आर के नारायण को सबसे पहला पहला साहित्य अकादमी पुरस्कार दिया गया है। साहित्य अकादमी पुरस्कार दिया गया। किसको दिया गया है? आर के नारायण को। हरिवंश राय बच्चन को सबसे पहला सरस्वती सम्मान दिया गया। सरस्वती सम्मान पुरस्कार सबसे पहले हरिवंश राय बच्चन को दिया गया था और शंकर कुरूप को सबसे पहला ज्ञानपीठ पुरस्कार दिया गया था। A will be the right answer. अरे यार चलो भाई, फोन आ रहा है लेकिन दिख नहीं रहा है कि कौन फोन कर रहा है। देख रहे हो इतने अच्छे अच्छे फोन आने लगे हैं आजकल। बताओ आंसर हो गया, आगे चलें। हाँ भाई, अगला प्रश्न मधुशाला के लिए दिया गया था, याद रखेंगे इस चीज को। ब्रह्मोस मिसाइल भारत ने किस देश के साथ मिलकर बनाई है? ब्रह्मोस मिसाइल भारत ने किस देश के साथ में मिलकर बनाई है? देखते हैं कितने लोगों का आइडिया सही है। ब्रह्मोस मिसाइल आंसर आने लगा है, बहुत ही बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया भाई। तो दोस्तों ब्रह्मोस मिसाइल की अगर हम बात करें, ध्यान देना जो मैं कहना चाह रहा हूं, अगर हम ब्रह्मोस मिसाइल की बात करें तो ये भारत और रूस ने मिलकर बनाई। A will be the right answer, A will be the right answer. किसी का गलत तो नहीं है भाई, सबका सही है। बताओ ब्रह्मपुत्र, हाँ ब्रह्मपुत्र और मैस्कोवा रिवर से नाम दिया गया, बहुत ही बढ़िया। ये किसने लिखा है? कविता जी, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया। तो ब्रह्मोस से ब्रह्मपुत्र नदी और साथ साथ में एक और नदी है मगासोबा, इन दोनों नदियों को मिलाकर ब्रह्मोस रखा गया है, याद रखेंगे। तो रूस और भारत ने मिलकर इस मिसाइल का निर्माण किया था। अगला प्रश्न, अठारह की क्रांति किसने शुरू की? अठारह सौ सत्तावन की क्रांति किसने शुरू की, ये क्वेश्चन पूछा गया है। मेरठ के सैनिकों के द्वारा, बहादुर शाह जफर के द्वारा, रानी लक्ष्मीबाई के द्वारा या फिर मंगल पांडे के द्वारा। क्वेश्चन को ध्यान ध्यान से समझना, कुछ ध्यान से सोच समझ के आंसर देना, क्योंकि ये क्वेश्चन आपका गलत हो सकता है। देखिए मंगल पांडे आंसर बच्चे बता रहे हैं और इन्होंने आंसर गलत दे दिया है। भाई मेरे, मंगल पांडे को तो पहले ही 8 अप्रैल को ही फांसी पर चढ़ा दिया गया था। ये तो भाई अठारह सौ सत्तावन क्रांति में थे ही नहीं। इनके विद्रोह के कारण अठारह सौ सत्तावन क्रांति हुई थी। किसके द्वारा शुरू की गई थी? मेरठ के सैनिकों की चौंतीसवीं इन्फेंट्री, 34 इन्फेंट्री के द्वारा इसकी शुरुआत की गई थी। A will be the right answer. Mangal Pandey को तो आइडिया भी नहीं था, मंगल पांडे की तो पहले ही मृत्यु हो गई, तो पता भी नहीं है कि उनके, उनके बाद अठारह सौ सत्तावन क्रांति हुई है। समझ रहे हैं? उन्हों-, वो तो चर्बी वाले कारतूसों के विरोध में, चर्बी वाले कारतूसों के विरोध में उन्होंने एक सैनिक पर हमला कर दिया था, उन्हें 8 अप्रैल को सब फांसी दे दी गई थी। तो आंसर जो होगा, अभिमन्यु कह रहा है मेरा भी देख लीजिए, अभिमन्यु क्या कह रहा हो भाई तुम, मंगल, चलो भाई आंसर क्या बनेगा? अच्छा, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति पर एक किताब लिखी गई है, उस किताब का नाम है भारत का पहला, पहला स्वतंत्रता संग्राम। भारत का पहला स्वतंत्रता संग्राम, ये किताब किसके द्वारा लिखी गई है? तो दोस्तों बी डी सावरकर के द्वारा लिखी गई है। किसके द्वारा? बी डी सावरकर के द्वारा ये किताब लिखी गई है। बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आपसे कभी पूछा जा सकता है। अठारह सौ सत्तावन क्रांति का प्रतीक चिन्ह था कमल और रोटी, और उस टाइम पे भारत के मुगल बादशाह थे बहादुर शाह जफर, मुगल बादशाह थे बहादुर शाह जफर। उस टाइम पर जो गवर्नर जनरल थे उनका नाम था लॉर्ड कैनन। क्या नाम था? Lord Cannon. तो आपको याद रखनी है कुछ इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीजें जो मैंने आपको बता दी है। देवी प्रसाद कह रहे हैं सर एग्जाम 4 को है, कुछ टिप्स दे दीजिए। मैं आपको एक ही टिप्स दे सकता हूं कि आपका पहले तो भगवान भला करे, क्योंकि पता नहीं कि आप किस शिफ्ट में फंस जाएं। अगर आप आसान शिफ्ट में फंस गए तो आपको सारी रिपीटेड क्वेश्चन मिल जाएंगे, तो एनालिसिस देख के चले जाओ। और अगर डिफिकल्ट शिफ्ट में फंस गए तो इसमें कुछ भगवान भी कुछ नहीं कर सकते, एनटीपीसी भी कुछ नहीं कर सकता, बहुत ही डिफिकल्ट आ जाता है। फिर तिब्बत का पठार किस प्रकार का पठार है? तिब्बत का पठार किस प्रकार का पठार है? जरा आंसर दीजिए फटाफट, क्या आंसर बनेगा तिब्बत का पठार? तो दोस्तों तिब्बत का पठार, आप ये समझो कि तिब्बत किस क्षेत्र में पड़ता है। हाँ, बहादुर शाह जफर सेकंड, बिल्कुल सही है, वही चीज है। आप थोड़ा तो आइडिया लगाओ यार अपने से।
तिब्बत का पठार बलित पर्वत है, बलित पठार है, पर्वतीय पठार है, मरुस्थलीय पठार, इनमें से कोई नहीं। तो देखो इसके ऑप्शन मुझे नहीं पता थे। गरीब के लिए आपकी दुआ चाहिए <laughs> भाई, पहले तो तुम गरीब गरीब नहीं हो, सब लोग अपने दिल से इंसान को, इंसान गरीब और अमीर होता है, पैसे से कोई भी गरीब अमीर नहीं होता है। कब गरीब गर, गरीब अमीर हो जाए, कब अमीर गरीब हो जाए, कुछ नहीं कहा जा सकता, ठीक है भाई। तो आंसर इसका बनेगा पर्वतीय पठार, B will be the right answer, ठीक है। पर्वतीय पठार इसका सही उत्तर बन जाए, तिब्बत का पठार, ठीक है। आगे चलें, क्योटो प्रोटोकॉल किसके लिए बनाया गया, मतलब क्योटो प्रोटोकॉल किस चीज से संबंधित है? क्वेश्चन कुछ ऐसे था, राइट, कि जो क्योटो क्योटो प्रोटोकॉल है वो किस चीज से संबंधित है? ओजोन लेयर के संरक्षण से संबंधित है, ग्लोबल वार्मिंग की रोकथाम से संबंधित है, वायु प्रदूषण रोकने से संबंधित है, या फिर जल प्रदूषण रोकने से संबंधित है। तो ये क्वेश्चन थोड़ा सा पूछा गया था। चलो भाई आंसर दो भाई फटाफट। पीडीएफ आपको सारी मिल जाएगी, मैंने बोला तो पीडीएफ का बिल्कुल टेंशन ना लो, मैं टेलीग्राम पे तुरंत डाल देता हूँ क्लास खत्म होने के बाद, बाद लिखी हुई पीडीएफ डालता हूँ कि ऐसा ना हो, ठीक है। इवन बहुत सारे लोग भी मतलब पीडीएफ का यूज करते हैं, तो अच्छी चीज है भाई, सब लोग सब लोग उस पीडीएफ को सेंड करो अलग अलग जगह पे। एक बच्चा, जैसे मैंने पीडीएफ डाली तो उसने क्या किया कि मेरा जो जितना नाम वाम था सब हटा दिया, फोटो वोटो <laughs> हटा दी और दूसरे बच्चे को नब्बे रुपए में बेची। तो मैंने उससे कहा कि यार देखो तुम काम तो सही कर रहे हो, लेकिन फोटो हटाने की क्या जरूरत है और पैसे में क्यों बेच रहे हो यार, मैं दे तो रहा हूँ फ्री। तो कह रहा है सर क्या करें, बेरोजगार है, कुछ फायदा हो जाता है, कुछ अमाउंट मिल जाता है। तो क्या कह सकते हैं, आंसर बनेगा ग्लोबल वार्मिंग को रोकने के लिए, B will be the right answer, global warming को रोकने के लिए, ठीक है। <coughs> अच्छा भाई, अब आपसे ये पूछा जाए कि जो पेरिस समिट है ये किस चीज से रिलेटेड है, तो ये भी क्लाइमेट चेंज से रिलेटेड है, क्लाइमेट चेंज से रिलेटेड है, एक ही बात है। और क्योटो क्योटो जो प्रोटोकॉल है वो भी सेम ही चीज से रिलेटेड है, तो ये भी सेम ही चीज से रिलेटेड है, तो आपको ये चीज याद रखनी है। अगला प्रश्न, तो ये क्योटो प्रोटोकॉल है 1997 में सबसे पहले ये आया था, ये चीज इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखनी है। 2005 से ये इफेक्टिव है, इफेक्टेड हुआ है। टोटल चौरासी देश हैं इसमें क्योटो प्रोटोकॉल में, और क्लाइमेट चेंज और, और ग्लोबल वार्मिंग से ये चीज रिलेटेड है। अगला प्रश्न, रंगास्वामी कप किस खेल से संबंधित है? रंगास्वामी कप किस खेल से संबंधित है भाई, बोलो फटाफट। हॉकी से है, क्रिकेट से है, तीरंदाजी से है, कुश्ती से है। पता है कि भूटान का जो राष्ट्रीय खेल है वो तीरंदाजी ही है, ये भूटान का राष्ट्रीय खेल है। इंग्लैंड और इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलिया का राष्ट्रीय खेल क्रिकेट है। भारत और पाकिस्तान का राष्ट्रीय खेल हॉकी है, ठीक है। कुश्ती कहाँ का है? कुश्ती शायद जापान का राष्ट्रीय खेल है, जहां तक आइडिया तो नहीं है, लेकिन जहां तक मुझे लग रहा है जापान की तरफ। बताएं मुझे बच्चे, मैं सही बोल रहा हूं, जापान का ही है ना ये? अच्छा, आंसर क्या बनेगा? हॉकी। तो रंगास्वामी कप किससे रिलेटेड है? हॉकी से रिलेटेड है। भारत ने सबसे ज्यादा गोल्ड मेडल गेम्स में हॉकी में ही जीते हैं, राइट। भारत ने पहले पहली बार ओलंपिक में कब पार्टिसिपेट किया था दोस्तों? 1900 में पार्टिसिपेट किया था। और, और ओलंपिक गेम्स कब स्टार्ट हुए? 1896 से स्टार्ट हुए, मतलब हमने सेकंड वाले में ही पार्टिसिपेट कर लिया था, हमने सेकंड वाले में ही पार्टिसिपेट कर लिया था। अच्छा, आगे चलें, अगला प्रश्न, कैबिनेट मिशन की स्थापना कब हुई है? बताओ, ये क्वेश्चन रिपीटेड नहीं है क्या? कैबिनेट मिशन की स्थापना कब हुई है? ऑलरेडी मैं बता चुका हूं इसमें कि तीन सदस्य क्या भारत में आते हैं। जब ब्रिटेन के प्रधानमंत्री बनते हैं एटली, ये लेबर पार्टी के थे, इन्होंने अपने घोषणा पत्र में लिखा था कि अगर हमारी पार्टी बनती है, अगर हमारी सरकार आती है, तो सबसे पहला काम हम करेंगे कि हम जितने भी उपनिवेशवाद हैं, जो कॉलोनियल सिस्टम है, उसे खत्म कर देंगे। तो उन्होंने सबसे पहले कैबिनेट मिशन भारत में भेजा 1946 में, 1946 में। B will be the right answer. बहुत बार ये क्वेश्चन रिपीट हुआ है, आज फिर ये क्वेश्चन रिपीट हो गया है। बहुत बार ये क्वेश्चन, ये सात सातवीं आठवीं बार रिपीट हो रहा है ये सेम क्वेश्चन कैबिनेट मिशन वाला। ठीक है भाई, अगला प्रश्न। और तीन सदस्य भी थे, पैथिक लॉरेंस थे, स्टेफोर्ड क्रिप्स थे, और साथ साथ में एक और व्यक्ति थे, मैं मिस कर रहा हूं उनका नाम। नेक्स्ट क्वेश्चन, कॉमेट किस शब्द की तरह का शब्द है? मतलब किस प्रकार का शब्द है, किस प्रकार का शब्द है, मतलब किस लिपि से लिया गया है? ये रोमन रोमन वर्ड है, ग्रीक वर्ड है, रोमन है, लैटिन है, या फिर none of the above. Comet का मतलब क्या होता है? क्षुद्र ग्रह जो होते हैं उन्हें हम कॉमेट कहते हैं। देवी प्रसाद कह रहे हैं सर पॉजिटिव वाइब्स आता है आपकी स्माइल फेस देखकर, भगवान आपको हमेशा खुश रखे। <laughs> आपको भी बहुत खुश रखे, सभी लोगों को खुश रखे। बहुत ही छोटी सी लाइफ होती है, इंसान को हंस खेल कर गुजारनी चाहिए, वरना लड़ाई करने से तो मुझे नहीं लगता कि कोई फायदा होने वाला है। तो इसलिए सभी से प्यार करें, सभी को खुश रखें। आंसर बनेगा लैटिन। कॉमेट का मतलब होता है क्षुद्र ग्रह, ठीक है, कॉमेट का मतलब होता है क्षुद्र ग्रह। अगला प्रश्न, रथ मंदिर का निर्माण किसने करवाया? बहुत ही आसान सा प्रश्न है। रथ मंदिर, अब देखते हैं कितने लोगों के दिमाग में बल्ब जलता है, कितने लोगों के दिमाग में बल्ब जलता है कि ये जो बारह पहियों पर बना हुआ रथ मंदिर है ये एक्चुअली में है क्या। मैंने जानबूझ के ऑप्शन नहीं डाले हैं, क्योंकि मैं ऑप्शन डाल देता तो आप फटाक से आंसर दे देते, इसलिए मैंने ऑप्शन नहीं डाले। रथ मंदिर किसे कहते हैं, बताओ आंसर क्या बनेगा।
<laughs> तो दोस्तों रथ मंदिर कुछ भी नहीं है, इसे काला पगोड़ा कह दो, इसे काला पगोड़ा कह दो, इसे सूर्य मंदिर कह दो, सूर्य मंदिर कह दो, इसे कोणार्क का मंदिर कह दो, बात एक ही है। काला पगोड़ा कह दो, सूर्य मंदिर कह दो, कोणार्क का मंदिर कह दो, बात बात एक ही है। नरसिंह देव प्रथम ने इसका निर्माण करवाया था, सबको पता है इसका आंसर। बहुत बढ़िया। अगला प्रश्न, यूएनओ की स्थापना कब हुई है? <laughs> ये मुझे लगता है कि 10 से ज्यादा बार क्वेश्चन पूछा जा चुका है। ये क्वेश्चन 10 से ज्यादा बार रिपीट हो चुका है कि यूएनओ की स्थापना कब हुई थी। मेरा होम टाउन है उरई, जालौन, राइट, लेकिन currently I am working in Lucknow. So Lucknow में वर्क कर रहा हूं क्योंकि हमारे यहाँ फाइबर वाला जो सिस्टम है वो उतना ज़्यादा नहीं है, इतना अच्छा नहीं है, तो इसलिए मैं लखनऊ में रह के वर्क कर रहा हूँ। तो यूएनओ की स्थापना हुई थी 24 अक्टूबर, 24 अक्टूबर 1945 में, ठीक है, 24 अक्टूबर 1945 में। इसीलिए हर वर्ष 24 अक्टूबर को हम यूएनओ दिवस मनाते हैं, ठीक है भाई मेरे। यूएनओ के पहले महासचिव कौन थे? यूएनओ के पहले महासचिव कौन थे? ऑलरेडी पूछा जा चुका है। वर्तमान महासचिव है एंटोनियो गुटरस जो कि पुर्तगाल के हैं। इसके पहले थे कौन? बान की मून जो कि कहाँ के थे? साउथ कोरिया के थे। क्वेश्चन पूछा गया कि नोबेल पीस प्राइज यूएनओ को दिया गया, कब दिया गया? 2001 में दिया गया। उस टाइम पे महासचिव कौन थे? तो कोफी अन्नान थे। बहुत ही बढ़िया काम किया था उन्होंने, देशों के बीच में झगड़े को खत्म किया था, इसलिए उनको ये दिया गया था। और पहले महासचिव का नाम है ट्रिवेली। क्या नाम है? ट्रिगविली, ठीक है, Trygve Lie is the right answer. तो ट्रिगविली जो है वो पहले महासचिव थे यूएनओ के। बहुत इंपॉर्टेंट है। यूएनओ में कुल कितने देश हैं? तो दोस्तों यूएनओ में कुल 93 देश हैं, दो देश नहीं है। एक देश का नाम है फिलिस्तीन, दूसरे देश का नाम क्या है? Vatican City. यूएनओ का हेडक्वार्टर कहां पे है? तो दोस्तों यूएनओ का जो हेडक्वार्टर है वो है न्यूयॉर्क में। कहां पे है? न्यूयॉर्क में। इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन बन सकता है आपसे। अच्छा, यूएनओ से क्वेश्चन और पूछा जा सकता है कि जब यूएनओ का निर्माण किस कारण से किया गया था? तो द्वितीय विश्व युद्ध के बाद में विश्व में शांति बनाए रखने के लिए यूएनओ का निर्माण किया गया था, अदरवाइज इसकी कोई जरूरत नहीं थी। लेकिन सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद में जैसे ही हिटलर ने महा मतलब क्या कहते हैं महाकाल मचाया, पूरे विश्व में जो है अशांति फैला दी, उसके कारण यूएनओ का निर्माण किया गया कि भविष्य में कभी भी ऐसा विश्व युद्ध ना हो सके, क्योंकि सेकेंड वर्ल्ड वॉर बहुत ज्यादा भयावह था। कभी कभी समय मिले तो सेकेंड वर्ल्ड वॉर की बहुत सारी मूवी है, जरूर देखिएगा, ठीक है भाई।
हाँ, लास्ट जो देश है उसका नाम है साउथ सुडान। बहुत बढ़िया। जो अंतिम देश है वो कौन सा है? साउथ सुडान, जो कि यूएनओ का सदस्य बना है। ठीक है, Unacademy का ऐप जिन लोगों ने अभी तक डाउनलोड नहीं किया है डाउनलोड जरूर कर लें। डाउनलोड करने के बाद अपना नंबर डालेंगे, अपना ईमेल आईडी डालेंगे, राइट, अपनी जो है वो बाकी इंफॉर्मेशन डालेंगे। उसके बाद ओटीपी जाएगा आपके मोबाइल पे, आपकी जीमेल पर, उससे वेरीफाई करेंगे। गोल सेलेक्ट करेंगे एसएससी, और एसएससी में जाकर मुझे सर्च करेंगे योगेंद्र सिंह। ठीक है, फॉलो जरूर कर लेना क्योंकि ग्रुप डी की क्लासेस जल्दी ही मैं शुरू करने वाला हूं। तो जो भी बच्चे ग्रुप डी की तैयारी करना चाहते हैं, नाम केवल एसएससी है लेकिन करूंगा मैं रेलवे वाला ही, आप टेंशन ना लो इस चीज को। आप सोच रहे हो सर एसएससी में ग्रुप रेलवे क्यों पढ़ाएंगे, तो एसएससी में ही मैं ग्रुप डी की तैयारी कराऊंगा। ठीक है भाई, चलो सेकंड शिफ्ट की पीडीएफ जस्ट एक मिनट के बाद आपको मिल जाएगी, जैसे ही क्लास खत्म होगी। उसके पहले लाइक कर दो क्योंकि देखने वाले लोग सौ से ज्यादा हैं और लाइक अभी केवल तिरपन है। <laughs> तो ये तो बहुत ही गलत बात है भाई। Unacademy का सब्सक्रिप्शन आप ले सकते हैं बहुत ही कम प्राइजेस में। तो अगर आप सीबीटी टू की तैयारी कर रहे हैं तो सब्सक्रिप्शन जरूर ले लेना। तीन महीने का सब्सक्रिप्शन तीन हजार दो सौ पचास का है, लेकिन अगर आप कोड अप्लाई करेंगे योगेंद्र तो ये आपको दो हजार नौ सौ पच्चीस रुपए का पड़ जाएगा। Unacademy के सब्सक्रिप्शन में सारे सब्जेक्ट होते हैं, सारे टीचर होते हैं, सारे एजुकेटर होते हैं, आपकी रेगुलर क्लासेस चलती हैं, आपको मॉक टेस्ट देने का मौका मिलता है और थ्योरी पढ़ने का मौका मिलता है। अभी तो हम क्या करा रहे हैं, एमसीक्यू करा रहे हैं, लेकिन अगर आप प्लस में जाओगे तो वहां पे केवल और केवल थ्योरी होती है और तीन दिन के बाद में एमसीक्यू होता है। ठीक है भाई, चलो आज के लिए इतना ही। Thank you all, bye bye all. देखते रहिए और बने रहिए lets crack SSC and railway पर। कल फिर मिलेंगे इसी समय पर। इस समय पर नहीं हुई कल क्लास, चार, चार बजे होगी। एक बार देखना पड़ेगा कि कल पेपर है या नहीं। अगर पेपर नहीं होगा तो क्लास नहीं होगी। ठीक है भाई, जय हिंद।